बॉलीवुड एक्टर Ranveer Singh और Deepika Padukone इंडस्ट्री के पावर कपल माने जाते हैं। दोनों आए दिन अपनी फ़िल्मों और तस्वीरों या वीडियो के चलते चर्चा में बने रहते हैं, जिसका उनके फैंस को बेसब्री से इंतज़ार रहता है। लेकिन इसी के साथ ही लोगों के मन में कपल के लिए एक सवाल बार बार आता है कि आखिर शादी के चार सालों बाद भी कपल पेरेंट्स क्यों नहीं बन पाए। ऐसे में अब सवाल पर दीपिका का जवाब काफी वायरल हो रहा है। दरअसल Deepika Padukone ने इसकी वजह Ranveer Singh को बताया है। ये जवाब लोगों को हैरान कर रहा है। सोशल मीडिया यूजर्स दीपिका की बात सुनकर तरह तरह के रिएक्शंस भी दे रहे हैं। आपको बता दें, दीपिका ने उनके और रणवीर के पेरेंट्स ना बनने को लेकर कहा है कि जब से उनकी शादी हुई है, रणवीर लगातार फ़िल्मों में व्यस्त है, क्योंकि वो काफी अमीर इंसान बनना चाहते हैं, जिसके लिए वो खूब काम कर रहे हैं। ऐसे में रणवीर के पास बच्चा प्लान करने का समय नहीं है, जिसके चलते वो और दीपिका बच्चे के बारे में सोच नहीं पा रहे हैं। दीपिका का ये बयान सुनकर लोग हैरान हो रहे हैं। साथ ही रणवीर को अपनी प्रोफेशनल लाइफ के साथ अपनी पर्सनल लाइफ में भी ज्यादा ध्यान देने की सलाह दे रहे हैं। आपको बता दें कि इससे पहले बच्चे को लेकर रणवीर का बयान भी लोगों के बीच काफी चर्चा में बना हुआ था। दरअसल एक्टर अपनी अपकमिंग फ़िल्म जयेश भाई जोरदार का ट्रेलर सामने आने के बाद एक इवेंट में पहुँचे थे, जिस दौरान उनसे पूछा गया कि वो बेटा चाहते हैं या बेटी, जिस पर एक्टर ने मंदिर के प्रसाद का उदाहरण देते हुए जवाब दिया था कि जब आप मंदिर जाते हैं तो प्रसाद के तौर पर आपको लड्डू मिले या शीरा आप ले लेते हैं, क्योंकि वो प्रसाद होता है। इसी तरह भगवान उन्हें और दीपिका को प्रसाद के रूप में जो भी देंगे उन्हें स्वीकार होगा। इस बयान के बाद लोगों को उनका जवाब काफी ज्यादा पसंद आया था, जिसकी सोशल मीडिया पर काफी ज्यादा सराहना हुई थी।